ED और CBI इसका यही काम रह गया है इसका मकसद कोई जाज करना नहीं बलकि देश के सबसे लोकप्रिया नेता अर्विंद केजरिवाल आम आदमी पाटी उसको फसाना उसको बदनाम करना उनके साथ जुड़े हुए लोगों को जेल में डालना उनको प्रतारित करना यह काम रह गया है देश की इन दोनों EDCBI की जाज एजनसी का काम गन पॉइंट पे बयान लेना हो रह गया है गवाहों से गन पॉइंट पे बयान लेते हैं धमकाते हैं डराते हैं और बयान लेने के बाद फसाते हैं जेल में डालते हैं सबूत कुछ नहीं, तथ्य कुछ नहीं, प्रमार कुछ नहीं, घोटाला कुछ नहीं, लेकिन धमकाना है, डराना है, प्रधान मंतरी मोदी जी के निर्देश पर उनकी कटपुतली बनके नाचना है, ये काम ED और CBI का हो गया है, और कई प्रमार हम पहले दे चुके हैं, आज और बहुत सारी चीज़ें आपके सामने रखेंगे, क्या भासा बोलते हैं ये लोग, और इसके दो-तीन बड़े किरदार हैं, एक संजय मिश्रा हैं जो ED के डिरेक्टर है, दूसरा वहाँ पर एक महिला अधिकारी हैं भानू प्रिया, तीसरे एक CBI के अधिकारी हैं मोल सच आप कल्पना करेंगे, आप सोच सकते हैं कितना बड़ा आपराधिक कृति ये अधिकारी करने हैं, कितना बड़ा अपराध अपने ड्यूटी के साथ, मैं इन सभी अधिकारियों से कहना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी जी तो 75 साल के बाद सन्यास ले लेंगे, लेकिन आपक कीजिए, इमानदारी से अपनी ड्यूटी का पालन कीजिए, ये डराना, धंकाना, ये गन पॉइंट पे बयान लेना, ये कान फारना, ये कहना कि तुम्हारी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी देख लेंगे, ये सब बंद कीजिए, किसी के बाप को बुला के बैठा के धंकाय जा रहा है, किसी की पत्नी को बुला के बैठा के धंकाया जा रहा है, किसी की मा को बुला के धंकाया जा रहा है, मा, बाप, पत्नी को पहले अपने साथ एक कमरे में बंद करके रखते हैं, उसके बाद जाके जेल में कहते हैं कि वो सब हमारे कबजे में हैं, बयान दे, नही तो ये कर देंगे वो कर देंगे और इन तीनों अधिकारियों को inverted कामा में बताना चाहता हूँ ध्यान से सुन लीजिए इस press conference के माध्यम से बहुत ध्यान से सुन लीजिए कि अब आपके द्वारा लिखे गए बयान और जिस बयान पर जवरन आप हस्ताक्षर कराने के लिए प्रयास कर रही थी उसका साच्ष हमारे पास आ गया है और समय रहने पर उसको उजागर करेंगे बहुत सारे साच्षे आप लोगों के हम लोगों के पास आ चुके कि किस तरीके से आप ये पूरी जाच कर रहे हैं किस तरीके से पूरा ये सडेंत रच रहे पूरा खेल कर रहे हैं उसके पूरे साख्षे हमारे पास आ चुके हैं क्या सुरवात की जाज की इनों ने और इस पूरे मामले में ED में आईयो तो है जोगिंदर सिंग लेकिन उनकी कुछ चलती नहीं वो कुछ नहीं कर सकते अपनी म अधिकारी है उसको निर्देश दिया जाता है ऐसे प्रतारित करो ऐसे मारो ऐसे धमकाओ ऐसे गालिया दो ऐसे अपमानित करो और बयान लिखके जाती है बयान लिखके बोलती है इस पे साइन कर ये लिखके दे रही हो इस पे साइन कर ये वासा होती है उस अधिकारी को और केलेगे साथ सौ करोन का सराब घोटाला हुआ है फिर क्या बोले बोले बीस से तीस करोन का साक्ष मिल गया है आठ महीने तक जात चली आठ महीने तक सैक्णों अधिकारी कई राज्यों में छापे मारी गिर्फतारी प्रतारिक करना गुंडागर्दी सब कुछ कर डाले सौ करोन का आरोप आठ महीने तक जाच फिर उस सौ करोन के फीगर को बदल के बीस से तीस करोन रुपए कर देते हैं कि साब बीस से तीस करोन का साक्ष मिल गया आठ महीने बाद कोट ने पूछा भई बीस तीस करोन का साक्ष कहा है तो कहने नेके साथ 6 लाथ रूपय का साक्षे मजाज सुनिये कि आללब कह रहा है 6 लाख रूपय का प्रमाण है आरोप है 100 करोन का फिर आए 20-30 करों पर फिर प्रमाण दे रहा है 6 लाख रूपय यह इनकी जाँच, यह इनकी नोटन की, इनका ड्रामेवाजी अभी दो दिन पहले से क्या सुरू किया है सत्त्रा करोन का सबूत मिल गया आप रोज नए ड्रामे कर रहे हैं रोज नए मजाग बना रहे हैं आपकी ADCBI कोई जाच एजनसी है या कॉमेडी कमपनी है अपने Entertainment Department खोल रखता है पहले कोगे 100 करोन का घोटाला फिर कोगे 20-30 करोन का घोटाला फिर कोगे 6,6,7 पिर कोगे 17 करोन का है अब कुछ नहीं मिला तो अब 17 करोन का है एक होर मिला इतना ही अगर अर्विंद केजिनिवाल और आमाद्मी पार्टी से नफरत है तो मैं तो प्रपोजल दे चुकाओ प्रधान मंत्री जी को कि किसी चौरा है पर खड़ा करके हम लोगों को तोप से उलवा दीजे इतनी नफरत क्यों रखते हो भाई कोई साच नहीं मिलना फिर दो दिन पहले से सुरू कर दी सत्रा करोन सत्रा करोन अब एक साल तक स धमका धमका करको और यह सत्रा करोन की जाज के लिए भी वही टैक्टिस डराओ धमकाओ जूटे बयान लो वही टैक्टिस कोट ने आठ महीने के बाद जब पूछा भाई सबूत तो दो आरोप लगा रहा है उस सौ करोन के घोटाले का कोई तो सबूत दो एक रुपए का न घोटाला हुआ है न एक रुपए का इनके पास कोई सबूत है यह दोनों की दोनों जाँच एजंसियां नरेंद्र मोदी के इसारे पे अरविंद केजरिवाल और आम आदमी पार्टी को बरबात करने की पूरी कोसिस और साजी सरच रही है एक भी साच्छ इनको नहीं मिला एक प्रमाण इनको नहीं मिला अभी एक व्यक्ति के बारे में हला मचाया गया खिसाब उसने केजरीवाल के बारे में बयान दे दिया केजरीवाल से उसकी बात हुई केजरीवाल से उसकी मुलाकात हुई अब सोचिए देश के तीन बार के चुने हुए दिली के राज्य के मुख्यमंत्री उनके बारे में जूटा प्रचार मीडिया के माद्यम से किया गया कि किसी सक्स का बैयान आ गया है किसाब ये तो केजरीवाल का नाम ले रहा है केजरीव वाल ऐसा केजरिवाल वैसा उसकी सच्चाई ये पता चली कि उसके मां उसके पिता और उसकी पतनी को बुलाकर अपने पास रखके धमका कर उससे बयान लिया गया बाद में उसी व्यक्ति ने कोट में जाके कहा कि ये सारी बाते जूटी हैं हमसे जबरदस्ती जबरन बयान ल सबूद दो तो एक दूसरे का मूद देखने लगे ED वाले CBI का, CBI वाले ED का दोनों अपने आका मोदी को याद करने लगे और कास आप कोई सबूद नहीं है तो राजे इस जोसी को और गौतम मलहुत्रा को जमानत मिल जाती है उसके बाद जब इनको फटकार लगी कोट से जब चारो तरफ थूथू होने लगी अब तो चेहरा बहुत काला हो रहा है कुस्तों कर रहा पड़ेगा परसों से 17 करोन की स्टोरी शुरू है अब ये मनोहर कहानी एक साल तक छपेगी बंद करो ये सब जाँच बंद करो ये सब ड्रामे और ED और CBI के अधिकारियों से कहना चाहता हूँ भानू प्रिया जी अनमोल सचान जी संजय मिश्रा जी आप एक बड़ी नौकरी कर रहे है आई आरस की नौकरी कर रहे हैं I.E.S. I.R.S. I.P.S. ये देश की सब से बड़ी नौकरी होती गरब करते हैं आपके बच्चे आपके उपर आपका परिवार आपका समाज कि कितनी बड़ी नौकरी हमारा बेटा या हमारी बेटी कर रहे हैं और आप लोग ये काम कर रहे हैं ये घिनाउने करते एक अर्विंद केजरिवाल और आमादमी पार्टी को बगदाम करने के लिए ये सारी साजिसे हैं ये सारी चाले अब मैं आपको अपने से संबंदित महामला बताता हूँ इन्होंने गल्ती जो मानी और मुझसे कहा किसाब गल्ती हो गई थी लिखना था राहूल सिंग लिख दिया संजे सिंग उस दिन भी मैंने कहा था कि भाई आजय का संजे हो सकता है विजय का संजे हो सकता है राहूल का संजे कैसे हो गया तो बोले निनी साब गल्ती हो गई और हमने न्यायाले को लिख कर दे दिया कल वो पत्र हमारे हाथ में लगा अभी आपको शेयर कर देंगे इन्होंने एक नहीं तीन तीन जगे चार सीट में पहली चार सीट में मेरा नाम गलती से लिखा दूसरी चार सीट में मेरा नाम गलती से लिखा तीसरी चार सीट में मेरा नाम गलती से लिखा और जब मैंने defamation का notice बेजा तब इन्होंने court में ठीक किया इसका मतलब प्रधान मंत्री और भारती जंता पार्टी के इसारे पर मुझे फर्जी फसाने और जेल में डालने की गहरी साजी सिंके थी अगर मैं defamation का notice इनको नहीं भेजता तो ये मुझे निश्चिक रूप से जेल में भेजते आप सोचिए एक member of parliament को पहली चार सीट में आप गलत नाम लिखते हैं दूसरी चार सीट में गलत लिखते हैं तीसरी चार सीट और ये खुद मान रही एडी मैं नहीं कह रहा वो चिठी भी आपको दे दूँगा न्यायले के सामने इन्हों ने लिखा है कि साब ये तीनों जगह हमसे गलती हो गई अरे गलती एक बार हो सकती है और आपको मालूम है एडी की जो चार सीट फाइल होती हो ऐसे हवा में नह हो दी आप मजाक कर रहे हैं पिर अभी क्या किया इनोंने ड्रामा एक व॥िक्ति को बेल बाहर लाए जमानत पर उसको बाहर लेकिए इस व्यक्ति के पहले बहुत सारह बयान उसमें कहीं कोई जिक्र नहीं जो अभी का बयान जब बाहर आता है उसके बाद का उसमें फिर मुझे फसाने की साजिस उसकी पूरी जानकारी विस्तित रूप से आगया आपको दूँगा ये चल रहा है ये जाच है इनकी तो इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि अब ये जो 17 करोण की नई मनोहर कहानिया सुरू ही है ये इस बात को साबित करती है कि ना तो E.D. के पास ना C.B.I. के पास एक पैसे का एक रुपे का भी कोई भ्रस्ताचार का कोई बेईमानी का कोई घोटाले का सबूत नहीं है शराब घोटाला मन गढ़ंत फरजी और जूट का पुलिंदा है और उसके जो अधिकारी E.D. C.B.I. के हैं ये भानू प्रिया या अनमोल सचान ये संजय मिश्रा ये सारे लोग प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के इसारे पर भारती जनता पार्टी के इसारे पर अर्विंद केजडिवाल और आम आदमी पार्टी को बरबाद करने की साजिस का हिस्सा है और इन से जुड़े हुए सबूद अब हमारे पास है वक्त आने पर देश के सामने इसको उजागर करेंगे जैसे मेरे केस में सामने तथ्याया प्रमाड आया और इनको गलती माननी पड़ी ऐसे ही बहुत सारे साक्षे और सामने आये हैं वो भी आपके सामने समय आने पर रखेंगे